हेलो फ्रेंड नमस्कार तो फ्रेंड आज आपन बहुत लोग ने पुछा भाई एवरेस क्या देता है वैगनार तो भाई ऐसा एवरेस तो एक बार C&G फूल करते हैं 200 प्लस मेरा रात में चल जाता है तो आज आपने प्रॉपर C&G टेस्ट करने वाले रियल टेस्ट आपने अब तक जितने भी टेस्ट देखोंगे वह सीधा टेस्ट देखोंगे यानि एक तरफ से गया एक तरफ से बंद आया लेकिन यह मेरा रियल टेस्ट है वैगनार टूर H3 टैक्सी मॉडल है और आपन जो इसका टेस्ट करेंगे पूरी ऑन ड्यूटी करेंगे मतलब आपन उबर ओला ओन करेंगे और ड्यूटी रहते हुए काम करके देखेंगे कि एवरेज कितना गाड़ी दे रहा है करते हैं और जो अपना भी देख लो जीरो मैंने ट्रीप कर दिया सेंगी मैंने फूल कर दिया और मुंबई में जो 79 रुपे सीनजी का रेट है एक कम असी रुपे मुंबई में आज की तारीक में है इसका रेट और आज सुमवार आठ अप्रेल हो रहा है ठीक है आठ अप् करेंगे डिपेंड करता है घर से कितनी दूर हो उसी साफ से अपना काम बढ़ भी सकता है या कम भी हो सकता है तो वहां पर रियल टेस्ट भी करेंगे आपको यह सीनजी कितना चलता है तीन पॉइंट पेट्रोल भी है अभी तो आपन एक दम तो खताम होने से पहले सीनजी भर लेंगे लेकिन अपने को एक अंदाजा लग जाएगा आप उनने कितना से अंजी भरा है और कितना किलो मेटर गाड़ी किया है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आपको देने वाला बटर खुलना है रखाओ गाड़ी साप किया थोड़ी गर्मी आ गई तो अब यहां से आ भूम पाम करते हैं आपको तुमारा भाई आज रियल टेस्ट देने वाला आपको वैगनार तूर एस मॉडल का तूर एस मॉडल सी अंजी का ओके फ्रेंट्स छे किलो मेटर ड्राइब करके खाली में आ चुका हूँ चेंबूर फाटक बुकिंग सा रहे थे मुझे सीवाज ने करके अंदर जो अंदर जाने का कंजेश्टेट होता है मां की बुकिंग एकसेप्ट ने करता एक बांदर कुडला कंप्लेक्स आया था और उमर खाड़ी जो मॉंबई मार्केट का आया थो तो मैंने लिया नी बहुत कंजेश्टेट रहता है यारो सीवाज नेकर बैगे चल यह आपको दिखा देता हूं मैं मेरे टोटल गाड़ी कितनी चली हुई है तो आप देख लो तीजार किलोमेटर से मने आज यह शुरू किया था चल चुका है 30-24 हो चुका है 6 किलिटर मैंने गाड़ी चला लिया है और अलमुष 12 बजने में 10 मिट बाकी गड़ी मेरी 8-10 मिट फास्ट है गाड़ी की तो कोई बात नहीं चेम्बूर फाटक पर खड़ा हो यह रूट जो जा रहा है लेट साइड में जो रिक्सा और कार गई अभी वो आपको फ्लाई ओबर देख रहा है यह सांता कुरू चेम्बूर लिंकिंग रोड है जो पीछे साइड भी जाता है तो यहां पर मैं खड़ा हूं और देखते हैं यहां से वेट करते हैं मिलता है नहीं मिलता थोड़ा से अंदिजार करेंगे उसके वाद आपने मूव कर दे है फुल एसी ओन जैसा जरुत रहा एसी कम ज़्यादा करते रहा लेकिन एसी ओन रहा पशत्तर किलमेटर ड्राइब के ड्राइब में ही एसी ओन रहा तो जो बुकिंग लगा था हूं मुझे पहले चेम्बूर से थाने वेस्ट का एक बुकिंग लगा था गाड़ को पर से तो उसके बाद घाट को पर से टाना से मुझे वसई का एक बुकिंग लगा और मैं तो सेवंटी फ्ाइब किलमेटर मेडी गाड़ी चल चुकी है 75 km गाड़ी चल चुकी आप लोग को दिखा देता हूँ और जो CNG है वो अभी भी देख लो को कितना पॉइंट है कितना नहीं है तो यह रहा भाई यह देखिए फ्रेंड्स 75.2 km चल गया है तीन बज रहे हैं अभी अब टोटल जो मेरी गाड़ी चल चुकी है दिखा देता हूँ आपको 30,93 km 75.2 75 km मैंने गाड़ी को ड्राइब कर लिया CNG अभी भी आपस लोग देख सकते हूँ अच्छी खासी है अब यहां से बुकिंग मिलेगा अपने को तो डाइड मुंबई का ही लिए चोटा चोटा बुकिंग मिल रहे है अपने को 412 वेश्ट वगयरा का तो लेना नहीं सीधा बुकिंग लेंगे अब मुंबई का और वेट करते हैं और जो एर्निंग है उसका ब्लॉक तो अलग आएगा जो आज का अर्निंग हुआ उसका ब्लॉक अलग आएगा फिर भी एक लमसम बता देते हैं कि 75 km जो मने ड्राइब किया मुझे कितना पैसा म मिल गया है तो ओला का जो ड्राइब मिला था 234 रुपया मिला था 40 रुपया टोल मिला था ओला का जो बोकिंग मिला था बहुती कम पैसा देता है रातने पैसा भाई यह भी याद रखो सोच समझ के आप गाड़ी लगाने की सोच रहो निकालने की तो 16 km का 226 रुपया 186 र 255 रुपय का काम यह समझ यह होला में हो गया 260 रुपय का और जो उबर का बोकिंग मिला है वहां पे थाने स्टेशन से 474 रुपया फेर पे 40 किलमेटर अल्मोश था 452 रुपया मुझे मिला है तो अल्मोश था 300 रुपय का काम हो गया है और 75 किलमेटर गाड़ी चल गई अल्मोश पैसा मिलता है जो पीक अपकरने जाते हैं उसका छोड़ दो मिलता है निए तो जो भी रहेगा अब यहां से आप उन लेके जाएगे उसके बाद मुंबई पहुंचेंगे हैं से 40-50 किलमेटर तो तो उसके बाद बदाते हैं आपको क्या गाड़ी देती है कितना देती है CNG भरते हैं नहीं बरते हो डिपेंड करता है वहां पर तो फ्रेंड फाइनली अपने को वसाही से एक booking लगा था 90 किलोमेटर दूर का और माइले स्टेज भी अच्छा कासा हो गया यह देखिए थोड़ा सा कम किया हो ठंडी लग रही थी तो 173 किलोमेटर थी पॉइंट सेंजी है यह करीब चलेगा 50 किलोमेटर चलेगा उससे यादा नहीं चलेगा तो आप समझ प्रेसर से जो भारत में 200 का प्रेसर था जो मैंने सेंजी भरा था तो आलमर्स 220 किलोमेटर रेगुलर यूज में जो इसका अवरेज निकल के आता मैंने हमेशा चलाया लेकिन आप लोग को दिखाना था इसलिए मैंने दिखा दिया कि भाई एवरेज कितना आता है तो अभी आगे चलते हैं एक उरन बाइपास पर एक सेंजी पर लेते हैं और पन्वेल की तरफ चलते हैं क्योंकि उरन से बुकिंग का चांस काफी कम होता है जो बुकिंग मिलने माला है अभी अपने को पन्वेल से मिलेगा उरन से तो भाई उम्मीद नहीं है कि बुकिंग मिल जाए तो यहां से सिधा पन्वेल निकलेंगे डिवाइ अच्छा था ना एकदम बोम बाम पब्लिक तो इस तरह से 1745 और दो बुकिंग्स वहां का हो गया था अपना उला का और एक उबर का बुकिंग कर लिया था मैंने कितना बताया था आप लोग को जो भी काम किया था 700 या कुछ काम किया था मैंने तो 2400 का काम अल्मुश्ट हो ग इंटर सेटी बोकिंग ही मिलेगा अगर यहां से मिलेगा तो जो भी यह फ्रेंट्स निकलते से एंजी पंप की तरफ उससे पहले बुकिंग आगया तो एक्सेट कर लेंगे क्योंकि गाड़े अभी पच्चास किलमेटर चलने वाली है मेरी और पेट्रोल भी है तो जब तक प्रेंट्स एंजी भर लिया मैंने 453 रुबे का मैंने सीअजी भरा है कितना किलो था यार भूल भूल यह फोटो नहीं लिया तो 400 तीरपन रुबे का सेंजी बरा अल्मुट समझ्दो 600 का सेंजी आता है यानि 2 किलो सेंजी अल्मुस्ट इसमें अभी था मेरे पास तो 177 कि यह मेरी साड़े 5 किलो सी एंजी पे चलिए तो जिसका आप लोग निकाल सकते हो निकाल लेना साड़े 5 किलो पे 177 किलो मेरी गाड़ी चलिए ेस तोटल 220 किलोमूंटर गाड़ी अपनी चलती हैं इतना मैंने आपको पहले वी था है और किश्यट बता रहा हूँ यह 210 डू masturb जो में आपको बता रहा हूँ जो मेरा है वो रातका है मैं रात में काम करता तो रात का है अगर दिन में आप चलाएंगे तो 200 तक देगा, 200 से उपर नहीं देगा, 190 तक भी घसिट सकता है, क्योंकि मुंबई में भाई काम AC के बिना नहीं होता है, AC ON ही रहता है, बिना AC के काम नहीं होता है, और आपको हमेशा AC ON रखना पड़ता है, चाहे ठंडी हो, चाहे गर्मी हो, AC ON रखना ही पड़ेगा, तो वेगनार का ये एकदम रियल रिवू बता रहा हूँ मैं आप लोग को, तो आप ये समझ के चलो, 8 किलो CNG में 230 किलो मिटर या 240, 2500 किलो मिटर अगर आप रप्टप हाईवे पे चलाते हैं, तो उस तरह से आपको 30 का एवरेज ये गाड़ी देने वाली है, आप 30 का एवरेज पकड़ के चलो, क्योंकि हर कोई रात में ड्राइब करता नहीं, आप दिन में करेंगे तो 30 का पकड़ के चलो, रात में करेंगे खाली तो आपको 33, 35 तक आपको एवरेज दे देगा, बाकी बहुत लोग ने दिखाया, 40-45 का एवरेज देथा भाई, आज तक तो कभी देखा ही नहीं मैं ये, एक टाइम बिना AC के मैंने गाड़ी चला था, 40-50 किरमेटर चल जाता, तो 85-30, 220-25 का एवरेज वहां पर आज भी मिल जाता, और AC on time on, ये एकदम correct एवरेज है जनता, तो भाई, आप लोग अपना ओला उबर भाई को support करो, मैं ओला उबर का डेली ब्लॉगिंग करता हूँ, आपना डेली का डेली का डेली का ब्लॉग 400 प्लस दिखारत एक्सेप्ट किया, फिर रैडर कैंसल आगया, उबर का 3-4 बोगिंग रैडर कैंसल पता नहीं क्यों आया, तो फिर से देखते हैं इदर से तो पनवेल की तरफ आप निकलते हैं, थोड़ा वास्रूम वगरा कर लेते हैं, आपर थोड़ा मूव अगरा दोल मैंने आपको यह रियल रियो दिया, तो जले जनता लाल को काला बनता है, वीडियो को लाइप चैनल को सब्सक्राइब, बूम बा मेरा वास्ट